कि युद्ध निश्चित हो गया है तैयारियां प्रारंब हैं और उसे पूर एक ऐसा अवसर आता है जब अर्जुन और दुर्योधन दोनों भगवान क्रिश्च के पास होते है विकल्प खुला भगवान सामने रख देते हैं कि दोनों आए हों सहाइता के लिए युद्ध में मेरा विकल्प खुला है एक और मैं रहूंगा निहत्था निशस्त्र शस्त्र उठाऊंगा नहीं युद्ध करूंगा नहीं और एक और मेरी दिव्य नाराइनी दिव्य अस्तर शस्त्रों से सज्जित विराठ सेना रहेगे दोनों भी कल्प सामने थे मांगने की बारी अर्जुन की थी पहले दुर्योधन ने कहा कि कृष्ण मैं पहले आया हूं पहले मैं मांगोगा लेइन फगवान ने कहा नहीं दुर्योधन मैंने पहले अर्जुन को देखा और इसलिए पहला अधिकार मांगने का अर्जुन को है और एक और बात है दुर्योधन जहां ऐसा पक्ष आता है अर्जुन तेरे से छोटा है छोटे को पहले नम पहले नमबर मिलता है प्रात्मिक्ता दी जाती है और इस त्रिष्टी से भी पहला क्रम अर्जुन का बैठता है मांगने का और सत्य ये है कि इसके पीछे भगवान के भीतरिक फावत भी रहा होगा ये दिपि मांभारत में ऐसा लिखा नहीं लेकिन लगता है कि भगवान ने सोचा होगा कि दुर्योधन ने पहले कह दिया मांगने को अगर कहीं इसी को पहले मांगने की अनुमती दे दि पक्षिदों ही है एक और मैं हूँ एक और विराट सेना है दिव्यास्त्र शस्त्र है और अगर कहीं एक क्षण के लिए भी दुर्योधन की बुद्धी सुबुद्धी बन गई और पहले मांगने का दिकार पा करके दुर्योधन की वानी से ये निकल गया कि कृष्ण मैं आपको चाहता हूँ आप मेरे पक्ष में आजाओ फगवान जानते थे कि यदि कहीं ऐसा हो गया एक क्षण के लिए भी दुर्योधन की मती सनमती का रूप ले गई और उसकी वानी से ये निकल गया तब तो महाभारत युद्ध का भी प्राई हिस्समाब तो हो जाता और आप भी सुचें कि युद्ध सिपूर यदि कहीं ऐसा हो जाता दुर्योधन क्रिश्ण को मांग लेता और मांग लेने पर फगवान क्रिश्ण को दुर्योधन के पक्ष में जाना पड़ता वचन की रक्षा के लिए लेकिन तब क्या इस्थिती होती है और इसी लिए भगवान क्रिश्ण ने कहा कि दुर्योधन प्रात्मिक्ता मांगने की अर्जुन की रहे जानते थे क्रिश्ण कि कुछ भी हो कितने परलोबन क्यों ना हो सामने किवल यही सेना नहें पूरे त्रेलोग के का सामरज्ज क्यों ना हो सामने अर्जुन के भीतर की आवास तो एक ही होगी केल एक ही तु चाहिए और इसी लिए भगवान ने कहा पहले अर्जुन मांगेगा और अर्जुन के लिए तो सेना अस्त्र शस्त्र सब एक और एक खण नहीं लगाया अर्जुन ने कहा क्रिश्ट मुझे तो आप चाहिए केवल आप